अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज जो पोइट्री हम पढ़ने जा रहे हैं, जो पोइम हम पढ़ने जा रहे हैं, उस पोइम का नाम है An Ode to Death, जिसको Daud Kamal ने लिखा है। ये Daud Kamal की बहुत ही important piece of work consider किया जाता है और Daud Kamal जो है ये पाकिस्तानी लिटरेचर के बहुत इंपॉर्टेंट राइटर हैं। ये 1935 में पैदा हुए और 1987 में इनकी डेथ हो जाती है। अपनी इन्होंने अर्लीस्ट इंस्पिरेशन ली थी बर्न हॉल से और इसके अलावा इन्होंने अपनी जब लिटरेचर के अंदर काम किया, इन्होंने बहुत ज़्यादा पोएम्स लिखी और इनकी पोएम्स को रिकॉर्ड किया गया लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स में। इन्होंने क्लासिक उर्दू पोइट हैं गालिब, उनकी भी बहुत ज़्यादा ट्रांसलेशंस की हैं इंग्लिश में और इसके अलावा इनको इनकी पोइट्री की बेस पे 3 गोल्ड मेडल्स मिले हैं फ्रॉम द ट्रिटन कॉलेज। इनके जो इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं उनमें आ जाता है हमारे पास गालिब रिवर्बरेशंस, जो कि इन्होंने 1970 में पब्लिश करवाया था। फिर compass of love and other poems जो कि 1937 में अपेयर हुई थी। फिर रिकॉग्निशंस जो कि 1979 में अपेयर हुई। Selections of Faiz in English जो कि 1984 में पब्लिश्ड हुई। अ रिमोट बिगनिंग ये 1985 में पब्लिश्ड हुई थी। तो ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स थे और सबसे important work a selection of verse जो कि 1997 में पब्लिश्ड हुआ था। इसके अलावा भी राइटर के कुछ वर्क्स हैं, लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं जिनके नेम मैंने आपके सामने ले दिए। अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी poem an ode to death को। अब जब ये पोएम स्टार्ट होती है ना, इस पोएम की स्टार्टिंग थोड़ी यूनिक किस्म की है बाकी पोएम्स से हट के, क्योंकि अपनी पोएम के स्टार्ट में राइटर दो राइटर्स की कोटेशंस डाल रहे हैं। नंबर वन, जैसा कि आपके सामने है, your ode to death is in the lifting of a single eyebrow, lift it and see, जो कि कॉनरेड एकिन की कोटेशन है। नेक्स्ट देखें, death is more than certain says E E Cummings, तो ये दूसरी कोटेशन है। यहाँ पर मैं जो लाइन लगाई ना रेड, यहाँ पर डबल ई कैपिटल आना है, ठीक है। तो इन दोनों लाइन में क्या बताया गया है, इन दोनों लाइंस के अंदर, इन दोनों कोटेशंस के अंदर बताया गया कि डेथ जो है ना वो सर्टन है, वो कभी भी आ सकती है, अचानक आ जाएगी, इंसान के बिल्कुल सामने उसकी मौत होती है, मौत कभी भी आ सकती है। जैसे कि आप पलक झपक के आंख खोलो तो आपको मौत नजर आएगी। तो बेसिकली इस पोएम का जो थीम है ना वो इन दो कोटेशंस में हमारे पास सामने आ जाता है, जिसके अंदर इसने बताया गया है लाइफ इज टेम्परेरी, जो रियल लाइफ है वो हेयर आफ्टर की है, दुनिया खत्म हो जाएगी, मौत ने आके रहना है और मौत जो वो परमानेंट है। वर्ल्डली प्लेजर जो है वो परमानेंट नहीं है, वो टेम्परेरी है।
इस पोइम के जो इम्पोर्टेंट थीम्स हैं वो है डिके एंड डिक्लाइन का, जिसमें डिके दिखाया गया है, डिक्लाइन दिखाया गया है इस टेम्परेरी वर्ल्ड का। फिर फ्रेजिलिटी ऑफ लाइफ का थीम इंपॉर्टेंट है और इसके अलावा थीम ऑफ मटेरियलिज्म का, थीम ऑफ मटेरियलिज्म इंपॉर्टेंट है। मटेरियलिज्म मीन्स कि जो इंसान ने अपना मटेरियलिस्टिक एटीट्यूड बना लिया है, पैसा संभाल संभाल के रखने वाला एटीट्यूड बना लिया है, इसका कोई फ़ायदा नहीं है, आखिर मौत है, at the end you have to face death. इस पोएम की स्पेशलिटी ये है कि इसके अंदर राइटर ने बहुत से सिंबल्स, मेटाफर और इमेजरी यूज़ की है और सिंपल लैंग्वेज यूज़ करते हुए डीपर मीनिंग कन्वे की है राइटर ने रीडर को। तो अब पोएम, पोएम को प्रॉपर स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने बताया स्टार्टिंग पे कोटेशन है, ये कोटेशन बेसिकली पोइट्री का पार्ट ही है। Your ode to death is in the lifting of a single eye, eyebrow, lift it and see. Means to say कि डेथ सर्टन है, कभी भी आ सकती है, कोई पता नहीं है, अपनी आंख खोलो तो तुम्हारे सामने मौत है। फिर है death is more than certain, it means कि डेथ जो है अगेन, अ, इस कोई भरोसा नहीं, किसी भी वक्त ये आपको आ सकती है। मौत जो है इंसान के हमेशा सामने होती है, इंसान को जैसे दूर भागता है, लेकिन उसको पता है कि मौत आकर ही रहनी है और ये कभी भी आ सकती है। अब स्टार्ट करते हैं फर्दर पोइट्री के लाइंस को। But the clocks go on ticking as before, and in every particle of carbon dust there lives a diamond dream. अब इसकी लाइन देखें, but the clocks go on ticking as before, कि जो वक्त है वो चलता रहेगा जैसे वो चल रहा है, लेकिन जिस चीज़ ने ख़त्म होना है ना उसने ख़त्म होकर रहना है। जिस चीज़ को डिके आना है, डिस्ट्रक्शन आना है, जिस चीज़ का एंड होना है वो एंड होकर रहेगा, लेकिन वक्त जो है टाइम वो चलता रहेगा जिस तरह से चल रहा है। वक्त को कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक है, क्योंकि वक्त नहीं रुकता। अगर किसी की डेथ हो जाती है या उसके बाद किसी को डिके आ जाता है, डिस्ट्रक्शन आ जाता है, तो टाइम जो अपनी टिक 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 कंटिन्यू रखता है। तो कहता है the, the clock, clocks go on ticking as before. Next line देखें, and in every particle of carbon dust there lives a diamond dream. अब ये जो लाइंस है ना, ये दोनों लाइंस ये हाईली सिंबॉलिकल है। ये कार्बन डस्ट एक मेटाफर यूज किया गया है इस लाइन के अंदर। अगर आपको एक डायमंड है, डायमंड की कंपोजिशन के बारे में पता हो कि डायमंड जो है वो डिफरेंट कार्बन से मिलके बनता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर मॉलिक्यूल जो है कार्बन डस्ट का वो मिलकर डायमंड ही बनाए।
क्योंकि डायमंड क्या है, एक प्रीशियस थिंग है, एक, एक एक्सपेंसिव थिंग है, ठीक है, एक बहुत ही यूनिक चीज़ है डायमंड। तो डिफरेंट कार्बन डस्ट मिलकर क्या बना रहे हैं, एक डायमंड बना रहे हैं। लेकिन अब ज़रूरी नहीं है, क्या ज़रूरी नहीं है कि हर कार्बन का जो मॉलिक्यूल है वो डायमंड ही बनाए, है ना। तो कहते हैं सेम केस जो है ना वो ह्यूमन बीइंग के साथ है कि ज़रूरी नहीं है कि इंसान के हर ड्रीम, या फिर डायमंड ड्रीम जो है ना, ख्वाब को कहा गया, यूनिक किस्म के ख्वाब को, कि ज़रूरी नहीं है कि इंसान की जितनी भी डिज़ायर है, जितने इसके ख्वाब है वो पूरे हों। कि अब कुछ इंसान हैं जिनके हर ख्वाब पूरे हो जाते हैं, लेकिन उनमें से कुछ हैं जिनके हर ख्वाब पूरे नहीं होते। अब वो पूरे क्यों नहीं होते? क्योंकि डेथ जो है वो सर्टेन है, लेकिन इसका टाइम जो है वो अनसर्टेन है। मौत तो आनी है, लेकिन किस वक्त आनी है नहीं पता, ठीक है। अब मौत का वक्त ही नहीं पता तो हम लोगों ने बड़े-बड़े ख्वाब सजाए होते हैं कि हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम कल ऐसा कर लेंगे, हम वहाँ मिलेंगे, सो ऑन। तो हम लोगों ने बड़े-बड़े ख्वाब सजाए होते हैं, मैं बड़ा आदमी बनूंगा, मैं बड़ा आदमी बनकर ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। तो कहता है कि हमारे हर ख्वाब पूरे नहीं हो सकते, क्यों? हमें तो मौत का पता ही नहीं कि मौत कभी भी आ सकती है। क्या पता कि ये लेक्चर रिकॉर्ड करते हुए ही मैं इसको कंप्लीट ना कर पाऊँ कि मेरी मौत कभी भी आ सकती है, ठीक है। तो यही है, ये डेथ का मामला है। डेथ जो है ना उसका टाइम अनसर्टन है, पता नहीं हम लोगों ने अगले, अगले लम्हे सांस लेना भी है कि नहीं लेना। तो इसीलिए ज़रूरी नहीं है जिस तरह के हर मॉलिक्यूल डायमंड बनाए उस तरह से हर इंसान की जो विश है, जो डिज़ायर है वो पूरी भी नहीं हो सकती। जैसे कि एक पोइट्री है, आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान सौ बरस का है पल की खबर नहीं। कि कोई भी इंसान अपनी मौत से ना, लाइक कहते नहीं कि इसको पता हो गया इसकी मौत अब हो जानी है, किसी को कोई खबर नहीं है। और इंसान ने क्या सौ बरस का सामान यानी कि अपनी पूरी रिहाइश का सामान बनाया होता है, बेड, फर्नीचर, सो ऑन, खाना पीना, कपड़े, सब कुछ, लेकिन उसको पता ही नहीं उसकी मौत कब आ जानी है। तो यही पॉइंट यहाँ पे कन्वे किया जा रहा है कि टाइम चलता रहना है और ज़रूरी नहीं है कि आपकी हर ख्वाहिश पूरी हो, क्योंकि ऐसा होता है जैसे कि कार्बन का मॉलिक्यूल जो है ना वो डायमंड तो बनाता है, लेकिन हर मॉलिक्यूल डायमंड नहीं बनाता, वैसे ही आपका हर ख्वाब पूरा नहीं हो सकता। आई होप कि आपको इन लाइंस में क्या आइडिया दिया गया है वो क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट चलते हैं हम। How many galaxies yet to be explored? How many seeds in the pomegranate of time? The pine tree blasted by last year's thunder.
Blot bolt and the burn out matchstick in my ashtray look so terribly alike. अब फर्स्ट लाइन देखें, अगेन राइटर ने सिंबल यूज किया हुआ है। How many galaxies yet to be explored. Galaxies mean wishes, कि अभी कितनी ज़्यादा विशेज रहती हैं जिनको अभी एक्सप्लोर्ड करना है। कितने एम्बिशंस होते हैं इंसान के, ठीक है। ह्यूमन बींग्स बहुत ज़्यादा एम्बिशंस रखता है, बहुत ज़्यादा विशेज रखता है अपनी लाइफ के अंदर, ठीक है। अगर देखें how many seeds in the pomegranate of time, यहाँ पे सीड्स जो है अगेन से विशेस को सिंबलाइज कर रहा है कि how many seeds in the pomegranate of time, कि वो अपनी विशेस को फुलफिल नहीं कर सकता क्योंकि जो टाइम है ये पोमग्रेनेट की तरह का है, एक अनार की तरह का है। अनार की तरह का मीन्स क्या है, एक कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि अनार के अंदर जो चीजें हैं अंदर से अंदर, अंदर से अंदर अनार एक दूसरे से जुड़ा होता है ना, दाना, कि दाना के अंदर दाना जुड़ा होता है कि हम लोग उसको काउंट नहीं कर सकते हैं। वो बहुत कॉम्प्लेक्स उसकी ना वो होती है, अ, कहते नहीं है जो सिमेट्री, उसकी बड़ी कॉम्प्लेक्स किस्म की सिमेट्री होती है कि जो टाइम है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है और इस कॉम्प्लिकेटेड टाइम के अंदर सबके सब विशेस पूरी करना एक इम्पॉसिबल टास्क है। तो इन दो लाइंस के अंदर बताया जा रहा है बेसिकली कि जो ह्यूमन बीइंग्स हैं उनकी बहुत ज़्यादा विशेज़ हैं, लेकिन टाइम लिमिटेड है और उस लिमिटेड टाइम के अंदर इंसान की सबकी सब विशेज़ फुलफिल नहीं हो सकती। अब नेक्स्ट लाइन देखें, बड़ी इंपॉर्टेंट लाइंस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस लाइन के अंदर पोइट ने कंपैरिजन किया है ह्यूज का और स्मॉल क्रिएचर का। जैसा कि देखें, the pine tree blasted by last year's thunderbolt and the burn out matchstick in my ashtray look so terribly alike. कहता है पाइन ट्री, पाइन ट्री जो कि इतना बड़ा होता है उसको थंडर बोल्ट ने डिस्ट्रॉय कर दिया, डिके कर दिया कि एक बड़ा पाइन ट्री है, एक थंडर आता है और उसको तबाह कर जाता है। लेकिन दूसरी तरफ कहता है and the burn out matchstick in my ashtray, और दूसरी तरफ मैच स्टिक एक माचिस की तीली है, उसको मैं चलाता हूँ अपने एशट्रे के अंदर फेंक देता हूँ, तबाह हो गई, वो भी चले गई उसके अंदर। कहता है चीज बेशक वो पाइन ट्री हो, बेशक वो मैच स्टिक हो, दोनों का एंड क्या हुआ, लुक सो टेरिबली अलाइक, दोनों का एंड सेम ही था, दोनों एंड पे डिके हुए, डिस्ट्रक्ट हुए, ठीक है, दोनों एंड पे तबाह हो गए, दोनों को एंड पे जो डेथ था उसका फ्लेवर टेस्ट करना पड़ा, both have to taste the flavour of death. और ह्यूज और स्मॉल के अलावा यहाँ पे देखा जाए तो सिंबॉलिकली पुअर और रिच को भी सिंबलाइज किया जा रहा है कि बेशक वो अमीर हो, बेशक वो गरीब हो, ठीक है, बेशक वो बहुत ऊंचे रैंक से बिलोंग करता हो, उसने घर के अंदर बड़े बड़े दरख्त लगाए हो, बेशक उसके पास फिर चलाने के लिए एक तीली क्यों ना हो, ठीक है, दोनों अमीर और गरीब, उन दोनों का एंड क्या था? डेथ। कि दोनों को डेथ ही टेस्ट करना पड़ी और आखिर मौत ही है। जो मर्जी कर लो, जितनी मर्जी लाइफ के अंदर ना आप इंजॉय कर लो, इंजॉयमेंट कर लो, लाइफ जो है वो टेम्परेरी है। At the end you have to face the death, आपको एंड पे डेथ को फेस करना ही करना है। अच्छा, अब नेक्स्ट लाइंस देखें। I have sat by your bedside and felt your sinking pulse, are the hair and bones really indestructible, and how long does it take for the eyes to dissolve in the grave. अब यहाँ पे एक कन्वर्सेशन दिखाई दी, दिखाई गई है, अ कन्वर्सेशन बिटवीन पोएट और एक पर्सन जो कि बिल्कुल मरने वाला है, नियर टू डेथ, ठीक है, मरने ही लगा है वो। कहता है I have sat by your bedside and felt, मैं तुम्हारे बेड के बिल्कुल साइड पे बैठा हूँ और मैंने महसूस किया है योर सिंकिंग पल्स, तुम्हारी पल्स को। सिंकिंग मीन्स फॉल, गिर रही है, ऐसी पल्स जो गिर रही है मीन्स टू से अब उसकी डेथ हो रही है, वो मर रहा है बंदा, ठीक है। अब एक और चीज, इन लाइंस के अंदर ना इमेजरी भी क्रिएट की है पोइट ने कि हमारे माइंड के अंदर एक पिक्चर्स क्रिएट हो रही हैं पढ़ते हुए। क्या कहता है? I have sat by your bedside and felt your sinking pulse, कि तुम बिल्कुल मौत के करीब हो, ठीक है, तुम्हारी सांसें उखड़ रही हैं, उसकी मौत, उसकी सांस जो है ना बिल्कुल खत्म होने वाली है। और कहता है are the hair and bones really indestructible and how long. अब क्या है, जनरल बिलीफ ये है कि जब इंसान मर जाता है, उसे कब्र में दफना दिया जाता है, तो इंसान के बाल और हड्डी बाकी रहती है, बाकी के पारा, बाकी का बाकी सारा जितना भी जिस्म है ना वो डिस्ट्रक्ट हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो पूछ रहा है are the hair and bones really indestructible and how long, क्या वाकई ये इंडिस्ट्रक्टेबल हैं और अगर है तो फिर कितनी देर तक? Does it take for the eyes, कि क्या इतनी देर तक तुम्हारे ये बाल और ये जो हड्डी है तब तक रहेगी कि तब तक मैं जिंदा हूँ, मैं इनको देख पाऊँ। To dissolve in the grave, कि मैं जिंदा होऊंगा और तब तक कि तुम्हारी डिसॉल्व नहीं होगी ये बाल और हड्डियां कब्र के अंदर। तो बेसिकली यहाँ पे ना पोइट दो तरह से हम लोग इसको ना इंटरप्रेट कर सकते हैं। नंबर वन, पोइट जो है ना वो बैठा हुआ है बेड साइड पे एक पर्सन के पास जिसकी मौत हो गई है, मरने के करीब है, और वो उससे बात कर रहा है और कह रहा है कि तुम तो मर गए हो, मौत के करीब हो, और मैंने सुना है कि सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा बाल और हड्डियां यही बचेंगी जो इंडस्ट जो डिस्ट्रक्ट नहीं हो पाएंगी। तो कब तक नहीं हो पाएंगी? क्या इतनी देर तक ये रहेंगी कि मैं जिंदा हूँ और मैं देख सकूं कि अभी तक तुम्हारी हड्डियां और जो बाल है वो पड़ा हुआ है कब्र के अंदर?
ठीक है। और दूसरी इंटरप्रिटेशन ये है कि पोइट जो है ना वो एक पर्सन से कन्वर्सेशन कर रहा है जो कि मरने के करीब है और एक्सप्रेस कर रहा है अनसर्टेनिटी ऑफ लाइफ को कि लाइफ कितनी अनसर्टेन है। वो उससे बात करते कह रहा है कि तुम्हारे पास कौन है, तुम तो मरने लगे हो, तुम्हारे डेथ बेड के पास तो कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं जो तुम्हारी आके पल्स को पकड़े, ठीक है, कोई भी नहीं जो तुम्हारी लास्ट ब्रेथ को फील करे। अच्छा, ये तुम्हारी हड्डियां और तुम्हारे बाल ये भी कब तक रहेंगे? मैंने सुना है ये तो डिस्ट्रक्ट नहीं होते, लेकिन कब तक रहेंगे? क्या इतने टाइम तक रहेंगे कि मैं जिंदा हूं और इनको देख सकूं? नहीं ना। क्यों नहीं? क्योंकि no one can confidently say that he will be living tomorrow. ये बेसिकली यूरिपाइड्स की एक कोटेशन है, ठीक है। तो बेसिकली इसने यहाँ पे अनसर्टेनिटी ऑफ लाइफ को बताया गया है और इसने यहाँ पे ये बताया है कि लाइफ जो है ना उसकी कोई फिक्सिटी नहीं है, आपको मौत आनी है। अगर आप कहते हो ना कि बाल और हड्डी सलामत रहता है तो कहता है वो भी कब तक रहेगा, उसने भी खत्म हो जाना है, सब कुछ खत्म हो जाएगा, सब कुछ डिस्ट्रक्ट हो जाएगा, सब कुछ डिके हो जाएगा, कुछ भी लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहने वाला। At the end everything has to face death. अब नेक्स्ट लाइंस पढ़ते हैं। Two streams mingle in a forgotten river. Again symbols, two streams means दो चीजें हैं जो ह्यूमन बीइंग के पास है, एक क्या है, एक बॉडी और दूसरा सोल। और फॉरगॉटन रिवर हम कह सकते हैं यहाँ पे इग्नोर्ड इटर्निटी को। तो बेसिकली दो लाइंस हैं, two streams mingle in a forgotten river between the eye and the tear. और इस वर्स के अंदर पोएट कहना चाह रहा है कि जो ह्यूमन बीइंग्स की एग्जिस्टेंस है ना वो सोल और बॉडी की कॉम्बिनेशन की फॉर्म में होती है। और जो ये सोल और बॉडी है ना ये luxuries and colours of life के अंदर मसरूफ है। और यहाँ पे वर्ड यूज किया है ना कि mingle in a forgotten river, it means कि ये जो ह्यूमन बॉडी है और ह्यूमन सोल है ये वर्ल्डली प्लेयर के अंदर बिजी है, ये वर्ल्ड के अंदर बिजी है, ये वर्ल्ड के कलर्स के अंदर बिजी है, कलर्स ऑफ लाइफ के अंदर बिजी है, ये लग्जरीज के अंदर बिजी है, इसको डेथ भूल गई हुई है। लेकिन जो डेथ का रिलेशनशिप है वो कैसे का है, वो ऐसे का है लाइफ एंड डेथ का रिलेशनशिप जैसे कि एक आंख और आंसू का। डेथ इंसान से एक लम्हा भी दूर नहीं है, जैसे कि एक आंख से इंसान का आंसू दूर नहीं होता। और पोइट यहाँ पे कह रहा है कि जो इंसान की बॉडी और इंसान का सोल है ना वो वर्ल्ड के अंदर इतना बिजी हो चुका हुआ है कि वो उसने इटर्निटी को इग्नोर ही कर दिया है, वो डेथ को भूल ही गया है, वो वर्ल्ड के अंदर इतना बिजी हो चुका हुआ है। लेकिन उसको ये याद रखना चाहिए कि जो डेथ है ना वो बिल्कुल वैसे आती है जैसे कि आ, आ, इंसान की आंख के अंदर आंसू आ जाता है। किसी को भी नहीं पता कि कब इनका इंसान की आंख से आंसू टपक पड़ता है। बिल्कुल इसी तरह किसी को भी नहीं पता कब इंसान के पास उसकी मौत आ जाए। But it will surely happen, ये आकर ही रहेगी। अब नेक्स्ट लाइंस देखें। There is an archipelago of naked rocks.
Only sleep and silence there, no anchorage for grief. अब ये जो लाइंस है ना, इस लाइंस के अंदर बेसिकली जो डेथ के बाद ग्रेव की कंडीशन है वो प्रेजेंट की गई है। पहले हम लोगों ने देख लिया ना कि वर्ल्डली प्लेजर क्या है, लाइफ क्या है, अनसर्टन है, डेथ कभी भी आ सकती है। अब डेथ के बाद ग्रेव की कंडीशन कैसी है, इसमें ये बताया गया है कि यहाँ पे वर्ड यूज किया गया ना आर्किपेलागो, इसका मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर ना ग्रुप ऑफ आइलैंड्स होना, an extensive group of islands, ठीक है। तो राइटर यहाँ पे कह रहा है कि जो ग्रेव है ना, वहाँ की कंडीशन क्या होगी, सिर्फ साइलेंस होगी, एंडलेस स्लीप होगी in the group of islands. और यहाँ पे साइलेंस इन आइलैंड जो है वो क्या इंडिकेट कर रहा है, वो डेंजर को इंडिकेट कर रहा है, डेंजर को सिंबलाइज कर रहा है। और इसके अलावा ये साइलेंस ऑफ डेथ को भी सिंबलाइज कर रहा है, क्योंकि उसके बाद कोई भी हार्डशिप ऑफ लाइफ नहीं होगी ग्रेव के अंदर। तो एक्चुअली ना यहाँ पे Daud Kamal जो है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, वो एक इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा है कि अगर आपने दुनिया के अंदर अच्छे काम किए हैं तो उसके बाद जब आपकी डेथ होती है ना, डेथ के बाद क्या है, वहाँ पे पीस होगा, वहाँ पे कोई भी ग्रीफ नहीं होगा, कोई भी ट्रायल्स नहीं होंगे, कोई भी ट्रबल्स नहीं होंगे, कोई भी लाइफ की जो दुख थे, जो तकलीफ थी, वो वहाँ पे आपको फेस नहीं करना पड़ेंगे। जो डेथ के बाद लाइफ होती है वो हमेशा रहने वाली लाइफ है, इटर्नल लाइफ है, नेवर एंडिंग लाइफ है, जो कभी भी ख़त्म नहीं होगी, हमेशा के लिए रही होगी। और इसके लिए क्या करना है, इसके लिए आपने वर्ल्ड में अगर, दुनिया में अगर अच्छे काम किए ना, तभी आपको ऐसी पीसफुल लाइफ मिलेगी। एनी हाउ अगर आपने ऐसा नहीं किया फिर आपको डेंजर फेस करना पड़ेगा। अब नेक्स्ट लाइन है वो नॉस्टैल्जिक लाइन है, इसमें पास्ट की बात की जा रही है। पोइट कहता है I too have wandered in a forest of symbols and clutched at the haunts of memory. तो बेसिकली यहाँ पे उसने बात किस चीज़ की की है, अपने बारे में बात कर रहा है, हेरोल्ड्स ऑफ मेमोरी। तो यहाँ पे जब उसने हेरोल्ड्स का वर्ड यूज किया है, मीन्स प्रोस्टिट्यूशंस का वर्ड यूज किया है। तो बेसिकली ये अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा है, कहता है कि अगर मैं अपने पर्सनल फीलिंग्स के अबाउट बात करूँ, मैं अपने पास्ट के बारे में बात करूँ, तो मैं पास्ट में बहुत बैड एक्टिविटीज़ में इंडल्ज रहा हूँ, मैंने बहुत ज़्यादा बुरे काम किए हैं, मेरी बड़ी बैड हैबिट्स थी। कहता है कि when I imagine my own death time and thinks about my past life, there is nothing except, expect, except the darkness of prostitutes. कि प्रोस्टिट्यूट की डार्कनेस के अलावा कुछ भी नहीं था मेरे पास्ट में, मैं बहुत ज़्यादा बुरे मामलात में इंडल्ज था।
मेरा पास्ट बहुत बुरा था। अब इसके बाद नेक्स्ट लाइंस देखें। पोइट कहता है I have seen the stars plummet to their dark addresses, I have felt your absence around my neck. और इन लाइंस के अंदर अगेन पोइट डेथ का आइडिया दे रहा है कि डेथ का जो कॉन्सेप्ट है वो अल्टीमेट रियलिटी है, इसने आना है तो आकर ही रहना है, ठीक है। ये नहीं देखता किसको आ रही है, जिसको आनी है उसको आके रहनी है। कहते हैं अगर हम लोग हिस्ट्री की एग्जांपल्स देख लें कि अगर मोहम्मद बिन कासिम है जो कि ग्रेट लीडर रहे हैं, या उनके अलावा हिटलर है जो कि क्रूअल रहा था, इन दोनों ने क्या किया, इन दोनों ने अपनी लाइफ को एक अच्छे वे में, एक ने अच्छे वे में स्पेंड किया तो दूसरे ने बैड वे में स्पेंड किया, लेकिन दोनों का एंड क्या था, डेथ था। तो कहता है डेथ जो है वो ब्लाइंड है, वो नहीं देखती कि इसके सामने कौन खड़ा है, कि बहुत बड़ा कोई इंसान खड़ा है या कोई बहुत अमीर खड़ा है, कोई गरीब खड़ा है या बहुत छोटा इंसान खड़ा है, ठीक है। इसने जिसको आना है उसको इसने अपने फिक्स टाइम पे आके रहना है। अब इसके बाद लास्ट लाइंस जो कि इंपॉर्टेंट लाइंस हैं पूरी पोएम की, but let bygones be bygones, who was the deceivers and who the deceived, was I on a floating island and were you on the shore, which one of us moved away. अब यहाँ पे पोइट ने एक फ्रेज यूज किया है, let bygones be bygones. ये सैमुअल रदरफोर्ड का फ्रेज था जो इसने फिफ्टीन सेंचुरी में फर्स्ट टाइम यूज किया था, जिसका मतलब होता है जो हो गया सो हो गया, अब जो हो गया उसको भूल जाओ, इसका मतलब ये होता है। Who was the deceiver and who the deceived. अब यहाँ पे वो क्वेश्चन पूछ रहा है कौन डिसीवर है कौन डिसीव्ड है, मीन्स टू से ये लाइफ और डेथ के बारे में बात कर रहा है। क्या लाइफ जो है वो धोखा देती है या फिर डेथ है वो धोखा देती है, या लाइफ या लाइफ ने डिसीव्ड किया है या फिर डेथ ने डिसीव्ड किया है। तो कहता है कोई नहीं जानता कि क्या लाइफ धोखा दे रही है या फिर जो मौत है वो धोखा दे रही है, या फिर ये मौत और जो लाइफ है ये दोनों एक दूसरे को डिसीव कर रहे हैं। फिर उसके बाद क्वेश्चन कर रहा है ये, was I on a floating island and were you on the shore. अब ये क्वेश्चन कर रहा है लाइफ से, कहता है क्या मैं हूँ, मैं खुद मौत के करीब गया हूँ या मेरी लाइफ मुझसे दूर हो गई है, कि क्या मैं फ्लोटिंग आइलैंड के ऊपर था या मेरी मौत एक शोर के ऊपर थी। कहता है which one of us moved away, कोई नहीं जानता किसने हम लोगों को एक दूसरे से दूर किया है। वो लाइफ से बात करते हुए पूछ रहा है इधर you moved away from me और I came near to death. तो पोएम की ना एंडिंग एक कंफ्यूजिंग नोट से क-, अ, खत्म करता है, एक कंफ्यूजिंग नोट क्रिएट करते हुए खत्म करता है, जिसमें वो लाइफ से क्वेश्चन करता है कि क्या मैं मौत के करीब आया या मेरी लाइफ तो मुझसे दूर हो गई।
थ्रू आउट द पोएम जो जो टोन थी इस पोइट्री की वो थी पैसिमिस्टिक। इस पोएम में राइटर ने डिफरेंट सिंबल्स का यूज़ किया, मेटाफर्स का यूज़ किया, हमें इसके अंदर इस्लामिक अप्रोच भी नज़र आई। स्टाइल जो था वो ड्रामेटिक मोनोलॉग था, जिसमें राइटर जो वो इमेजिन पर्सन से बात करता है या फिर लाइफ से बात करता है और सिंगल एक ही पर्सन है जो बोल रहा है वो राइटर है। तो ये ड्रामेटिक मोनोलॉग इसके अंदर स्टाइल अडॉप्ट किया गया है। राइटर ने सिंपल लैंग्वेज इसके अंदर यूज़ की थी। तो आई होप कि आपको ये पोएम अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। Thank you so much for watching this video. Stay tuned with us, take care, अल्लाह हाफिज़।